बिहार में बालू की अवैद खनन का खेल जबर्दस तरीके से खेला गया है जी हाँ अवैद खनन के खेल ने कई पुलिश बालों की नौकडी तक ले ली लेकिन इस सब के बावजूद अवैद खनन के मामले में एक बड़ी लापरवाही देखने को मिल रही है अवैद खनन के खिलाफ खनन विभाग और पुलिस की तरफ से चापे मारी तो खूब होती है लेकिन प्राथमिक्तिक दर्च करने में बड़ी कोता ही बढ़ती गई है बालू के अवैद खनन पर रोक लगाने के लिए खान एवं भूतत्व विभाग की सारी कवायद होती नजर आती है पुलिस की मदद के बाद भी जिलों की खनन अफसर अवैद खनन पर रोक लगाने में फेल हो रहे हैं आपको बता दी कि खनन अफसर विभाग के निर्देश्ट पर छापे मारी तो करते हैं लेकिन छापे मारी के बाद इसकी प्राथमी की दर्श कराने से बचते हैं इसी कारण इस साल सितंबर महीने तक सभी जिलों को मिला कर करीब 1600 छापे मारी अभियान चलाए गए हैं लेकिन प्राथमिकी करीब 350 ही दर्श कराई गए कुछ जिलों में तो छापे मारी तो हुई लेकिन प्राथमिक्ती सुन नहीं रह गए खान एवं भूतत भाग के निर्देशक स्तर पर पिछले दिनों में एक समिक्चा बैठक हुई थी जिसमें रास्वा संग्रहन से लेकर अव्यत्खनन के खिलाफ जिलों में की गई कारवाई पर चर्चा हुई जिसमें ये बात सामने आई कि अव्यत्खनन कराने वालों के खिलाफ जिलों में प्राथमिकी दर्श करने में घोडला परवाही हो रही है कहा जा रहा है कि समस्तिपूर से लेकर खगरिया तक जैसे जिलो ने प्रात्मिकी का खाता तक नहीं खोला जबकी इन जिलो में अलग अलग समय में बालू माफिया के खिलाफ कई छापेमारी अभियान चलाए गए हैं जबकि जो प्राथमी की दर्श की गई है उनकी संख्यां 360 है समीच्छा बैठक में जिलों की ये लापरवाही सामने आने के बाद से विभाग के निर्देशक के स्तर से जिलों के खनन पद अधिकारियों को निर्देश दिये गए हैं जिलों को ये इधायत है भी दी गई है कि दर्श प्राथमी की सूचना से मुख्याले को भी अवगत कराया जाए रसूलपूर सहीत रोहतास प्रकंड के दस अवैद बालू घाटों पर जेसीबी मसीन चला कर रास्ते को बंद कर दिया गया है ये सिलसिला करीब पिछले तीन दिन से लगतार चल रहा है सोमवार को रसूलपूर असमधुआ के सोन नदी में जाने वाले रास्ते पर जेसी भी चला कर उस रास्ते को अवरुद किया गया है इसके अलावा तुमबा, बंजारी, जालिम, बिगह, रोहतास, बसकटिया, जमूई आदी जगों पर अव्यद बालू कनन को लेकर बालू घाट पर रास्ते को अवरुद किया गया है जी हाँ, अव्यद कनन का खेल चापे मारी में आगे केस दर्स कराने में लोग आखिर क्यूं रह रहे हैं पीछे